छोटी सी कहानी। एक घर से रोज रात बच्चों की रोने की आवाज़ें आती थी। एक दिन उसकी माँ बहुत पहुँचे हुए संत के पास गई और बोली, कुछ ऐसा चमत्कार कीजिए कि मेरे बच्चे रात को भूख से रोया ना करें। संत ने एक कागज़ पर कुछ लिख दिया और उससे कहा, जब तुम्हारी इच्छा पूर्ण हो तब इसे पढ़ना। और माँ ने वह कागज़ संभाल कर रखा। अगले ही दिन किसी ने पैसों से भरा थैला घर के आंगन में फेंका। थैले में चिट्ठी निकली जिस पर लिखा था, इससे कोई व्यापार कर लो। इस बात पर अमल करते हुए उसके पति ने एक दुकान किराए पर ले ली। व्यापार में बरकत हुई। बच्चे अब भूखे नहीं सोते थे। पैसों की बारिश ही हो गई। एक दिन माँ की नज़र पुराने संदूक में संत के लिखे कागज़ पर पड़ी। न जाने संत ने ऐसा क्या लिखा था। उसने कागज़ खोला, उसमें लिखा था, जब पैसों की तंगी खत्म हो जाए तो सारे पैसे तिजोरी में छिपाने की बजाय कुछ पैसे ऐसे घर में डाल देना जहां से रात को बच्चों की रोने की आवाज़ें आती हो, और लिखना, इनसे कोई व्यापार करे। कहानी की सीख, सिर्फ इंसान ही इंसान की मदद कर सकता है। किसी एक इंसान की मदद करने से दुनिया तो नहीं बदलने वाली, लेकिन जिस इंसान की मदद करोगे उसकी दुनिया जरूर बदल सकती है। किसी की मदद ऐसे करो कि बाद में वह भी किसी और की भी मदद कर सके। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। कहानी पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।